नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सुमित शर्मा। जैसा कि आप जानते हैं कि आयुष्मान में हर बार स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं पर खास जानकारी दी जाती है। इसी कड़ी में आज हमारे साथ हैं डॉक्टर दीप्ति गुप्ता, जो बंसल हॉस्पिटल में गायनोकोलॉजिस्ट हैं। डॉक्टर दीप्ति, आपका बहुत स्वागत करता हूं।
Thank you.
तो आज हम बात करने वाले हैं एंडोमेट्रियोसिस यानी कि पीरियड्स के समय दर्द से कैसे पाएं छुटकारा, उसके बारे में। अगर आप भी इस बारे में कुछ जानना चाहते हैं तो कार्यक्रम के दौरान हमारे नंबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, जिसके जरिए आप सीधे डॉक्टर दीप्ति से सलाह ले सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सफर। डॉक्टर दीप्ति, सबसे पहले आप हमें बताएं कि एंडोमेट्रियोसिस होता क्या है।
जी ज़रूर। देखिए, एंडोमेट्रियोसिस जानने के लिए पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि हमारे शरीर में एक यूट्रस होता है, यूट्रस या गर्भाशय। इसके अंदर की जो लाइनिंग या जो परत होती है उसको हम बोलते हैं एंडोमेट्रियम। सामान्य तौर पे ये एंडोमेट्रियम या लाइनिंग सिर्फ यूट्रस के अंदर रहनी चाहिए, लेकिन एंडोमेट्रियोसिस में ये जो परत होती है, ये जो टिश्यू होता है, ये यूट्रस के बाहर भी चला जाता है। जैसे ओवरी में जा सकता है, फेलोपियन ट्यूब्स में जा सकता है और अलग-अलग जगह जा सकता है। जब यूट्रस के अंदर की परत एंडोमेट्रियम यूट्रस में होती है और बाकी जगहों पे भी पाई जाती है, तब हम इसको एंडोमेट्रियोसिस बोलते हैं। हालांकि बहुत कम लोग एंडोमेट्रियोसिस के बारे में जानते हैं, लेकिन ये बहुत कॉमन है। तो हम कहते हैं कि अगर हम 10 महिलाओं को देखें तो 10 में से एक महिला को एंडोमेट्रियोसिस हो सकता है। इसके अलावा ये भी जानना ज़रूरी है कि ये किस एज ग्रुप में होता है। तो हम कहते हैं जनरली ये यंग एज ग्रुप में होता है, माने कि 25 से लेके 45 वर्षों की महिलाओं में ये ज़्यादातर पाया जाता है।
ठीक है डॉक्टर दीप्ति, आप ये बताएं आप हमें कि ये क्यों होता है और इसके होने की वजह क्या होती है।
ठीक है, देखिए, जैसे मैंने कहा कि यूट्रस की अंदर की जो परत है, गर्भाशय की परत है, वो है एंडोमेट्रियम, और सामान्य तौर से उसको वहीं पे रहना चाहिए। अब एंडोमेट्रियोसिस क्यों होता है, इसका एग्जैक्ट कारण तो किसी को भी नहीं पता है। बहुत सारी थ्योरीज हैं। एक थ्योरी ये कहती है कि जब पीरियड्स होते हैं तो ये जो यूट्रस के अंदर की लाइनिंग है ये नॉर्मली पीरियड्स के ज़रिए बाहर निकलती है। कभी कभार ये जो लाइनिंग होती है ये ट्यूब्स के ज़रिए, जो हमारी फेलोपियन ट्यूब होती हैं या बेबी ट्यूब्स होती हैं, उसके ज़रिए ये लाइनिंग शरीर के अंदर भी चली जाती है। अब ये जो छोटा-छोटा टिश्यू है ये ऐसे बिल्कुल पाउडर की तरह होता है, ये शरीर में अंदर जाके कई जगह जाके जमा हो गया है। अब जो हमारे यूट्रस के अंदर की लाइनिंग है वो हार्मोन्स पे डिपेंडेंट है, इसीलिए हर पीरियड के समय वो लाइनिंग, वो परत शरीर से बाहर निकलती है। अब यही लाइनिंग शरीर में अलग-अलग जगह जाके इकट्ठी हो गई है।
अब जब पीरियड्स का समय आता है तो ये जो लाइनिंग है, एंडोमेट्रियम है, इनसे भी ब्लड निकलता है, लेकिन इस ब्लड को बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं मिलता है और इसीलिए यहाँ पे धीरे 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 खून इकट्ठा होता जाता है। इसकी वजह से पीरियड्स में बहुत ज़्यादा दर्द होता है। ये जो यहाँ पे खून इकट्ठा हो रहा है, इससे क्या होगा, चीज़ें एक दूसरे से चिपकने लग जाएंगी, जिसको हम मेडिकल भाषा में बोलते हैं एडिशंस हो जाएंगे। तो उससे एक क्रॉनिक पेल्विक पेन होने लगता है, माने कि पेट के निचले हिस्से में हमेशा एक दर्द बना रहेगा। ये जो मैंने बताया <clears throat> एंडोमेट्रियम या ये पाउडर लाइक रेसिड्यू, ये हमारे शरीर में कहीं पे भी जा सकता है। ये ओवरीज में जा सकता है, जिनको हम अंडाशय कहते हैं। अगर ये ओवरी में चले जाता है तो वहाँ पे जाके एक सिस्ट बना लेता है, जिसको हम चॉकलेट सिस्ट बोलते हैं। अब इसको चॉकलेट सिस्ट क्यों बोलते हैं? क्योंकि यहाँ पे जो टिश्यू है उसमें से हर पीरियड्स के समय ब्लड निकल रहा है, वो ब्लड इकट्ठा होता जा रहा है। तो जैसे कि लिक्विड चॉकलेट होती है डार्क ब्राउन कलर की, वैसा फ्लूइड इस सिस्ट में भर जाता है, इसीलिए हम इसको चॉकलेट सिस्ट बोलते हैं। इसके अलावा ये जो टिश्यू है ये जाके फेलोपियन ट्यूब में इकट्ठा हो सकता है, ये कई बार गर्भाशय के पीछे इकट्ठा हो सकता है, यहाँ तक कि ये टिश्यू आपकी आंतों में या फिर आपके ब्लैडर में भी जाके जमा हो सकता है। ये टिश्यू जब यूट्रस की मसल के अंदर चला जाता है तो उसको हम एडिनोमायोसिस बोलते हैं। तो बेसिकली एंडोमेट्रियोसिस जो है ये हमारे हार्मोन्स पे डिपेंड करता है। जब तक आपके शरीर में हार्मोन्स रहेंगे एंडोमेट्रियोसिस भी रहेगा। जैसे कि आपने सुना होगा अगर किसी का ब्लड प्रेशर ज़्यादा बढ़ गया तो उनको जीवन भर उसकी दवाई लेनी पड़ती है। इसी प्रकार से एंडोमेट्रियोसिस एक प्रकार की क्रॉनिक डिजीज़ है जो कभी जाती नहीं है, मगर हमें उसे मैनेज करना पड़ता है।
ठीक है डॉक्टर दीप्ति, आप हमें अब ये बताएं कि इसके लक्षण क्या होते हैं, ये भी जानना चाहेंगे आपसे।
ज़रूर। देखिए, एंडोमेट्रियोसिस के लक्षण बहुत प्रकार के हो सकते हैं। जैसे कि हमने देखा इसका जो टिश्यू है वो शरीर में कहीं पे भी जा सकता है, तो वो कहाँ पे जाके इकट्ठा हो रहा है उस पे डिपेंड करेगा कि लक्षण कैसे हो रहे हैं। और सरप्राइजिंगली ये भी है कि कुछ महिलाओं को बहुत ज़्यादा शरीर में एंडोमेट्रियोसिस फैला हो सकता है, लेकिन उनको कोई भी लक्षण नहीं होंगे, और कुछ महिलाओं के शरीर में कम एंडोमेट्रियोसिस होगा लेकिन लक्षण बहुत ज़्यादा होंगे। अगर हम कॉमन सिम्टम्स की बात करें तो सबसे कॉमन होता है पीरियड्स में दर्द, पेनफुल पीरियड्स।
अब देखिए, पीरियड्स में दर्द तो सबको होता है, किसी को कम किसी को ज़्यादा, लेकिन एंडोमेट्रियोसिस का दर्द बिल्कुल असहनीय होता है। इसका दर्द ऐसा होता है जो पीरियड शुरू होने के पहले शुरू हो जाता है और जब तक पीरियड्स ख़त्म नहीं होते हैं तब तक ये दर्द चलता रहता है। तो जब पेशेंट्स हमारे पास आते हैं तो हम कैसे समझ पाएँ कि ये दर्द नॉर्मल है कि एबनॉर्मल है? तो हम कहते हैं क्या आप अपने स्कूल जा पाते हो, कॉलेज जा पाते हो, या आप अपने घर का काम कर पाते हो कि आपको पलंग पे लेटे रहना पड़ता है, या क्या आपको पेन किलर्स खानी पड़ती हैं? तो यदि आप पेन किलर्स खा रहे हो या आप घर का काम नहीं कर पा रहे हो या आप अपने ऑफिस नहीं जा पा रहे हो क्योंकि आपको पीरियड्स में दर्द हो रहा है, अगर आपको इतना दर्द हो रहा है मतलब ये एबनॉर्मल है, मतलब कि कहीं कुछ गड़बड़ है। इसके अलावा अगर हम दूसरे सिम्टम की बात करें, जो मैंने कहा क्रॉनिक पेल्विक पेन। जब मैं क्रॉनिक पेल्विक पेन कहती हूँ मतलब पेट के निचले हिस्से में हमेशा एक दर्द बना रहता है। इस दर्द का पीरियड से कोई खास रिलेशन नहीं होता है, बट हमेशा आपको एक पेल्विस में निचले हिस्से में एक दर्द का एहसास रहेगा। कई बार इससे औरतों को बहुत भारीपन लगता है और हमेशा एक थकान की फीलिंग रहती है। इसके अलावा मान लीजिए जो एंडोमेट्रियोसिस है वो आपके गर्भाशय के पीछे के हिस्से में गया, तो इससे इंटरकोर्स में या जब हस्बैंड के साथ रहते हैं उस समय काफ़ी पेन हो सकता है। अगर यही एंडोमेट्रियोसिस आपकी आंतों में जाके चिपक गया है या फिर ब्लैडर वॉल में चिपक गया है तो जब आप मोशन करेंगे तब दर्द हो सकता है, यूरिन पास करते समय भी दर्द हो सकता है। इसके अलावा कई बार एंडोमेट्रियोसिस से इनफर्टिलिटी भी हो जाती है। ऐसा नहीं है कि हर महिला जिसको एंडोमेट्रियोसिस है उनको कंसीव करने में प्रॉब्लम जाएगी, लेकिन मान लीजिए सौ महिलाएँ हैं जो कंसीव नहीं कर पा रही हैं, तो इनमें से करीब पचास महिलाएँ ऐसी हो सकती हैं जिनके शरीर में हमें एंडोमेट्रियोसिस मिल सकता है। सो एंडोमेट्रियोसिस से कुछ महिलाओं में इनफर्टिलिटी भी हो सकती है।
ठीक है डॉक्टर दीप्ति, अगर कोई महिला डॉक्टर के पास ऐसे लक्षणों के साथ जाए तो उसे क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए, ये जानना चाहेंगे आपसे।
देखिए, ये भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि कई बार महिलाएँ बहुत डरती हैं डॉक्टर के पास जाने से, कई बार वो गायनोकोलॉजिस्ट के पास जाने से बहुत डरती हैं। इसीलिए अगर आपको पहले से पता हो कि वहाँ पे क्या होने वाला है तो डर थोड़ा कम लगता है, है ना। सबसे पहले आप डॉक्टर के पास जाएंगे, डॉक्टर आपसे हिस्ट्री पूछेगा कि आपको क्या-क्या प्रॉब्लम है, आपके पीरियड्स कैसे आते हैं, रेगुलर आते हैं कि नहीं, ज़्यादा ब्लीडिंग होती है क्या, ज़्यादा पेन होता है क्या, आपकी लास्ट पीरियड की डेट कौन सी थी। फिर वो आपसे पूछेंगे आपके क्रॉनिक पेल्विक पेन के बारे में, क्या पेट में हमेशा दर्द बना रहता है या सिर्फ पीरियड्स के समय दर्द होता है, या जब आप हस्बैंड के साथ रहते हैं तब पेन होता है क्या, क्या मोशन पास करने में पेन होता है, आपके कितने बच्चे हैं, आ, क्या आप कंसीव करने के बारे में सोच रहे हैं, तो आपको आपकी पूरी हिस्ट्री ली जाएगी पहले, उसके बाद डॉक्टर आपको एग्जामिन करेगा। ये एग्जामिनेशन आपका जहाँ तक है इंटरनल एग्जामिनेशन होगा। इंटरनल एग्जामिनेशन में हम क्या फील कर रहे हैं कि हमें कोई गिठान फील हो सकती है क्या, कहीं कुछ टिश्यू का ऐसा गिठान बनी हुई है जो हम फील कर सकते हैं क्या। दूसरी चीज़ हम फील करने की कोशिश कर रहे हैं कोई ऐसा स्पॉट है जहाँ पे आपको बहुत दर्द होता है, तो अगर आपको कहीं दर्द हो रहा है या आपकी जो भी हिस्ट्री है, जो भी सिम्टम्स हैं, वो डॉक्टर को खुल के बताएं।
बिल्कुल, अगला सवाल मैं पूछूंगा डॉक्टर आपसे, लेकिन उससे पहले एक कॉलर हमारे साथ जुड़ी हुई हैं कृष्णा, जो कि देवास से हैं। कृष्णा जी, आप अपना सवाल कर सकती हैं डॉक्टर से।
हाँ भैया।
हाँ जी बताइए।
जी, सवाल पूछिए कृष्णा जी।
लो सुनो बात करो।
हेलो।
हाँ जी बताइए।
हाँ जी। मैं भी इनको क्या है कि प्रॉब्लम पीरियड आता है ना,
हाँ बोलिए।
पीरियड आता है जब वो ब्लीडिंग ज़्यादा होती है और चक्कर आते हैं और द, मतलब जैसे कि एकदम चक्कर आना, फिर हाथ पैर दुखना, ऐसा होता है।
हम्म। अच्छा, और इनकी उम्र कितनी है?
ये है फोर्टी टू।
42, ओके।
जी।
देखिए, अगर इतने ज़्यादा पीरियड्स आ रहे हैं कि उनसे चक्कर आ रहे हैं, मतलब उनको नॉर्मल से ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है, है ना। और इनकी एज में बहुत सारे कारण हो सकते हैं। कभी-कभार ये हो सकता है कि यूट्रस में कोई ग्रोथ हो जिसको हम पॉलिप या मस्सा कहते हैं, या ये हो सकता है कि यूट्रस में कोई फाइब्रॉइड हो। तो हमें एक तो आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए जो एग्जामिनेशन करके देखेगा कि कोई ग्रोथ या कुछ ऐसा दिख रहा है। दूसरा, इनकी सोनोग्राफी होगी जिसमें हम देखेंगे कोई गिठान है क्या, और मान लीजिए कोई गिठान मिलती है, कोई बड़ी गिठान मिलती है तो उस हिसाब से उपचार होगा। और मान लीजिए कुछ भी नहीं मिलता तो कई बार सिर्फ मेडिकेशन या हार्मोन की दवाइयाँ देके भी इनका इलाज हो सकता है।
ठीक है डॉक्टर दीप्ति, अगले सवाल की तरफ बढ़ूंगा मैं। डॉक्टर दीप्ति, एंडोमेट्रियोसिस को डायग्नोस करने के लिए किन किन टेस्ट की आवश्यकता हो सकती है, वो जानना चाहेंगे आपसे।
बिल्कुल। <clears throat> तो देखिए, आप डॉक्टर के पास गए, आपने अपने सारे सिम्टम्स बताए उनको, आपने डॉक्टर ने आपको एग्जामिन किया। फिर नेक्स्ट स्टेप आएगा कि भाई अपना डायग्नोसिस कंफर्म करने के लिए हमको कुछ टेस्ट की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे ज़रूरी है सोनोग्राफी या अल्ट्रासाउंड। ये सोनोग्राफी एक इंटरनल अल्ट्रासाउंड होगा। उसमें हम क्या ढूंढ रहे हैं, उसमें हम देख रहे हैं कि कहीं हमें मान लीजिए ओवरी में सिस्ट मिल जाए, जिसे हम चॉकलेट सिस्ट कहते हैं, तो हमें पता चल जाएगा कि इनको एंडोमेट्रियोसिस है, या फिर कहीं चीज़ें एक दूसरे से चिपकी मिल जाएं। एंडोमेट्रियोसिस में कई बार ये भी होता है कि सोनोग्राफी में कुछ भी नहीं निकलता है। सो पहला टेस्ट होगा सोनोग्राफी अल्ट्रासाउंड। दूसरा, मान लीजिए आपका एंडोमेट्रियोसिस बहुत एडवांस्ड है, बहुत फैला हुआ है, वो आंतों में चले गया है, ब्लैडर में चले गया है, तो फिर ये भी हो सकता है कि डॉक्टर आपको एक एमआरआई करने के लिए कहें।
और तीसरा, मान लीजिए इन दोनों टेस्ट में या सोनोग्राफी में कुछ भी नहीं निकला और फिर भी आपके लक्षण एंडोमेट्रियोसिस की तरफ पॉइंट कर रहे हैं, तो ये भी हो सकता है कि आपके डॉक्टर आपको लैप्रोस्कोपी, लैप्रोस्कोपी मतलब जो दूरबीन वाली जांच होती है, उसके लिए कहें, जैसे कि वो खुद अपनी आंखों से देख सके कि कहीं एंडोमेट्रियोसिस है कि नहीं है।
बिल्कुल डॉक्टर दीप्ति, अब सवाल ये भी उठता है कि क्या इसको डायग्नोज करना कभी-कभी मुश्किल होता है क्या?
देखिए, जो यूट्रस की अंदर की परत है, जब वो बाहर जाती है तो वो एक पाउडर की तरह होती है। हम मेडिकल भाषा में इसको गन पाउडर रेसिड्यू भी कहते हैं और ये छोटा-छोटा पाउडर सब जगह बिखर जाता है। जब ओवरी में जाता है तो ये सिस्ट बन जाता है जो हमको सोनोग्राफी में दिखता है, लेकिन ओवरी के अलावा बाकी जगहों पे इसको सोनोग्राफी से देखना इतना आसान नहीं है। तो ये थोड़ा-थोड़ा पाउडर की तरह रहेगा, उससे दर्द होता रहेगा और चीज़ें एक दूसरे से चिपकती रहेंगी, लेकिन सोनोग्राफी में कई बार नहीं दिखता है। इसीलिए बहुत सालों तक जब डॉक्टरों को एंडोमेट्रियोसिस के बारे में नहीं पता था तो ऐसा होता था कि महिला को बहुत पीरियड में पेन हो रहा है, बहुत पेल्विस में पेन हो रहा है, लेकिन सोनोग्राफी में सब कुछ नॉर्मल आ रहा है। और लोगों का सोचना होता था क्या इनको सच में दर्द हो भी रहा है। लेकिन अब हमें पता है कि कई बार एंडोमेट्रियोसिस हो सकता है, लेकिन सोनोग्राफी में किसी भी टेस्ट में हमें एंडोमेट्रियोसिस नहीं भी मिल सकता है। मान लीजिए आपके साथ ऐसा होता है, आपको सिम्टम्स तो हैं लेकिन सोनोग्राफी में सब कुछ नॉर्मल आ रहा है, तो फिर हम क्या करेंगे? हमारे पास दो विकल्प होते हैं। एक कि हम लैप्रोस्कोपी कर लें। लैप्रोस्कोपी मतलब हम दूरबीन वाला टेस्ट करें, बिल्कुल एक छोटा सा छेद बनेगा आपकी नाभि के पास में और उसमें हम एक दूरबीन डालेंगे और फिर अपनी आंखों से देखेंगे कि कहीं हमको एंडोमेट्रियोसिस के कुछ निशान दिख रहे हैं कि नहीं, कि कहीं चीज़ें एक दूसरे से चिपकी हुई हैं कि नहीं। तो एक तो हमें लैप्रोस्कोपी से पता चल सकता है कि आपको एंडोमेट्रियोसिस है कि नहीं। दूसरा, मान लीजिए आपको सिम्टम्स हो रहे हैं, आपके सोनोग्राफी में कुछ भी नहीं आया और आप लैप्रोस्कोपी भी नहीं कराना चाह रही हैं कि हम भाई ऑपरेशन क्यों कराएं जब सोनोग्राफी में कुछ आया ही नहीं है, तो ऐसी परिस्थिति में हम एक ट्रायल ऑफ मेडिकेशन कर सकते हैं। मतलब हम आपके लक्षणों के आधार पे मान सकते हैं कि आपको एंडोमेट्रियोसिस है और फिर दवाई शुरू कर सकते हैं और फिर देखेंगे कि आपको इस दवाई से फ़ायदा हो रहा है कि नहीं।
ठीक है डॉक्टर दीप्ति, एक कॉलर हमारे साथ जुड़ गई हैं शिल्पा, जो रायपुर से हैं। शिल्पा जी, आप सवाल कर सकती हैं डॉक्टर से अपना।
हेलो।
जी शिल्पा जी, कहिए क्या क्या समस्या है आपको, डॉक्टर को बताइए आप।
मतलब महीने से पहले मतलब महीना आ जाना।
हाँ जी, बोलिए शिल्पा जी।
मतलब मैं हेलो।
जी शिल्पा जी कहिए, बताइए अपनी प्रॉब्लम।
मतलब महीने से पहले मतलब महीना आ जाना और दर्द रहना एकदम ही, और इतना दर्द कि बर्दाश्त नहीं होता।
आपकी उम्र कितनी है शिल्पा जी?
पैंतीस।
पैंतीस साल के हैं। और आपको पीरियड से पहले आई थिंक स्पॉटिंग शुरू हो जाती है, है ना?
जी जी जी। और पूरा मतलब एकदम ज़्यादा आता है कि कपड़ा भी मतलब इस्तेमाल करना पड़ता है।
हम्म। और आपको ब्लड क्लॉट्स या ब्लड के थकले भी निकलते हैं क्या?
जी जी जी।
अच्छा, देखिए शिल्पा जी, ये भी आपकी बातें सुन के लग रहा है कि आपको जो पीरियड हो रहा है वो एबनॉर्मल है, बहुत ज़्यादा हो रहा है, है ना? जब भी अगर हमें नहीं समझ में आ रहा है तो अगर पीरियड में किसी को भी ब्लड क्लॉट्स निकल रहे हैं, मतलब वो पीरियड एबनॉर्मल है, नॉर्मल से ज़्यादा हो रहा है, तो आपको भी इलाज की बहुत ज़रूरत है। जैसे मैंने पिछले कॉलर को बताया था, आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए, हमें देखना चाहिए कि अंदर कुछ ख़राब है, नहीं है, क्या हो रहा है, और सोनोग्राफी करनी चाहिए। अगर कोई छोटा सा पॉलिप वगैरह निकलता है तो एक बहुत छोटे ऑपरेशन से निकल सकता है और आप बिल्कुल ठीक हो सकते हो। और अगर उसमें कोई भी ग्रोथ नहीं आती तो आप एक तीन महीने के हार्मोन ट्रीटमेंट से भी आपको बहुत फ़ायदा हो सकता है। सो डॉक्टर को ज़रूर दिखाइए और अपनी परेशानी दूर करिए।
ठीक है, चलिए डॉक्टर दीप्ति अगले सवाल की तरफ रुख करना चाहूँगा मैं। डॉक्टर दीप्ति, अब जानना चाहेंगे आपसे कि क्या ये दवाइयों से ठीक हो जाता है, और दवाइयों से ठीक होता है तो कौन-कौन सी दवाइयाँ डॉक्टर देते हैं मरीज को?
देखिए, एंडोमेट्रियोसिस को हमें, जैसे मैंने कहा कि मैनेज करना पड़ता है। एक प्रॉब्लम है पेन की, तो उसके लिए बहुत सारे पेशेंट खुद से पेन किलर्स लेते हैं, पैरासीटामोल हुआ, ब्रूफिन हुआ, आइबुप्रोफेन हुआ, ये आप ले सकते हैं। ये उन पेशेंट्स के लिए अच्छा है जिनको सिर्फ पीरियड्स में प्रॉब्लम हो रही है और जो हार्मोन ट्रीटमेंट नहीं करना चाहते। तो एक हमारे पास है कि हम कोई भी पेन किलर्स दे दें। पेन किलर्स सिर्फ जो दर्द है उसको कम करेंगे, लेकिन जो रूट कॉज है, जो समस्या है, उसको नहीं सॉल्व करेंगे। दूसरा हमारे पास इलाज है कि हम हार्मोन मेडिकेशंस दे दें। जैसे कि हमने समझा कि एंडोमेट्रियोसिस हार्मोन्स पे डिपेंडेंट है, तो अगर हमारे शरीर में हार्मोन्स बहुत कम हो जाएं, ये जो एंडोमेट्रियोसिस है, ये जो बीमारी है, इसकी खुराक हार्मोन्स हैं, तो अगर हमारे शरीर में हार्मोन्स कम हो जाएं, जो ओवरी जो हार्मोन्स रिलीज करती है वो कम हो जाए, तो एंडोमेट्रियोसिस भी श्रिंक हो जाएगा, बिल्कुल कम हो जाएगा। इसके लिए अगर हम दवाइयों की बात करें तो हम ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स दे सकते हैं, जिन्हें लोग गर्भ गर्भ निरोधक गोलियों के नाम से जानते हैं। इन्हें जनरली हम 21 दिन लेते हैं, फिर 7 दिन का गैप लेते हैं, फिर 21 दिन लेते हैं, फिर 7 दिन का गैप लेते हैं। एंडोमेट्रियोसिस में आप इनको ऐसे भी खा सकते हैं या फिर आप इनको कंटिन्यूस भी खा सकते हैं बिना किसी गैप के। ये उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जिनको मेन प्रॉब्लम पीरियड्स की है। इससे पीरियड्स रेगुलर हो जाएंगे, पेन कम हो जाएगा और उन लोगों के लिए भी अच्छा है जो अभी कंसीव नहीं करना चाह रहे हैं या कोई फैमिली प्लानिंग मेथड ढूंढ रहे हैं, तो उन पेशेंट्स में हम ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स दे सकते हैं। ओरल ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स में दो प्रकार के हार्मोन होते हैं, ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन। इसके अलावा अगर हम दूसरे उपाय की बात करें तो हम सिर्फ प्रोजेस्ट्रॉन, जो दूसरा हार्मोन है, सिर्फ प्रोजेस्ट्रॉन की भी दवाई दे सकते हैं। ये इंजेक्शन के फॉर्म में आता है, टैबलेट के फॉर्म में आता है और इससे भी कुछ महिलाओं को काफ़ी आराम होता है। तीसरी बात करें तो मान लीजिए कोई ऐसी महिला हो जो दवाई नहीं खाना चाहती है मुंह से, जो प्रोजेस्ट्रॉन हम मुंह से दे रहे हैं वही हम यूट्रस में भी फिट कर सकते हैं। जैसे कि कई लोग, आप लोग कॉपर टी के बारे में जानते ही होंगे, तो कॉपर टी जैसे ही एक डिवाइस आता है जिसको हम कहते हैं मायरीना, जिसमें से हार्मोन रिलीज होता है। कई आप ये मायरीना का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर हम लास्ट बात करें तो मान लीजिए इनमें से किसी से भी आपको फ़ायदा नहीं हो रहा है तो एक इंजेक्शन भी लगा सकते हैं जिसको हम लोग G N R H agonist बोलते हैं। ये इंजेक्शन बहुत पावरफुल होता है और ये आपके शरीर में हार्मोन्स को इतना कम कर देगा कि बिल्कुल मेनोपॉज जैसी स्थिति आ जाएगी। तो एक तरफ तो एंडोमेट्रियोसिस बिल्कुल न के बराबर हो जाएगा, लेकिन जो मेनोपॉज जैसी स्थिति आ रही है उसके साइड इफ़ेक्ट्स भी होंगे। तो चिड़चिड़ापन हो सकता है, हॉट फ्लशेस हो सकते हैं, आपकी हड्डियाँ कमज़ोर हो सकती हैं। इसीलिए वो इंजेक्शन हम बहुत लंबे समय के लिए नहीं दे सकते। ये सब जो दवाइयों की बात कर रहे हैं, इनका मेन पर्पस है कि शरीर में जो ओवरी हार्मोन प्रोड्यूस कर रही है उसको कम कर दें, जिससे एंडोमेट्रियोसिस कम हो जाएगा और सिम्टम्स भी कम हो जाएंगे। इसमें प्रॉब्लम सिर्फ एक होती है, क्योंकि ये आपकी ओवरी के हार्मोन्स को कम कर रहे हैं। जब आप ये दवाइयाँ लेते हैं तब आप कंसीव नहीं कर सकते हैं, तब आप गर्भवती नहीं हो पाएंगे।
जी ठीक है डॉक्टर दीप्ति, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमसे साझा करने के लिए, दर्शकों से साझा करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you.
तो इसी के साथ ही हमारी खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे एक नई स्वास्थ्य संबंधी समस्या को लेकर और साथ ही बताएंगे उसके उपाय। आप देखते रहिए Bansal News. नमस्कार।